ओ, कितना कभार है यहाँ पर सब साफ करना पड़ेगा और धूल भी है लड़कियों, देखो मुझी क्या मिला है चलो जाने कि इस रहस्से में तिजोरी में क्या है फिर से पुराना कच्रा ही लग रहा है शायद यह टोपी था यहाँ कुछ दिल्चस्प लग रहा है देखो, पता नहीं यह क्या है लेकिन यह बहुत अच्छा लग रहा है मुझे जानना है कि इस उजवल छोटी किताब के अंदर क्या है चलो एक नजर डालते है अरे वाँ अरे वाँ लड़कियों, जाहिर हमें इन बबल्स को छोने की जर्वत है अरे हम कहा है वाँ क्या था वाँ, देखो लड़कियों, हम असली मारमेट्स के तरह दिख रहे है गुड मॉर्निंग अरे, यह क्या है यहाँ इतने सारे पौधे क्यों उगाए है क्या यह सच्ची में मेरी नई लुक का प्रभाव है और मैं इस पूझ के साथ कैसे चलू कितना मुश्किल है ऐसे चलना इसके अलावा यह पत्ते हर जगा है कितना बुरा है मुझे तुरंत अपना चेहरा धोने की जर्वत है और इन पौजों से छुटकारा पाना होगा अब थोड़ा ठीक लग रहा है आरे नहीं यह क्या वाँ दीखो अब मैं क्या कर सकती हूँ यह असली चमतकार है बहुत बढ़िया अब मैं और भी सुन्दर दिखूंगी मुझे अपना नया रूप पसंद आने लगा है आँ लेकिन मैं अभी भी चल नहीं पा रही अजीब है यहाँ पर किस चिस की महकारी है आँ आग यह कैसे हो सकता है क्ये सची मैं इसलिवा क्योंकि मैं एक मॉर्मिट हूँ हमें इस आग को तत्काल बुझाने की जरुवत है फ्यूँ हो गया अब मेरे हाथों में क्या हो रहा है ओ मुझे नहीं पता था कि मैं ऐसा कर सकती हूँ खड़ा होना कितना मुश्किल है मुझे अभी तक इसके आदत नहीं है ओ ओ मुखे बाद यहां सब कुछ जलाना नहीं है ओ ओ लगता है देर हो रही है अरे नहीं पूरा कमरा जल रहा है ओफ हमें फिर से आग बुझानी होगी मैं पहले ही ठक गई हूँ यह क्या हो रहा है क्या मैं हवा में हो मुझे नहीं पता था कि मैं दुनिया की पहली फ्लाइंग मर्मिट बनूगी वैसे मैं अब हावा को नियंतित कर सकती हूँ वाफ मैं छोटे टॉर्णे डोस भी बना सकती हूँ कूल हलाके मुझे यह सीधे बाल बिल्कुल पसंद नहीं है कोई बात नहीं मैं उन्हें खुद गर्ड कर सकती हूँ वाफ आखिर मैं कितनी खुबसूरत लग रही हूँ अब यह हुई ना बात क्या अच्छा देख रहा है एक पूच के साथ भी ओह यह क्या है मैं सपना देख रही थी पूरे दुनिया को गुड मॉनिंग ओह मैं इतनी गहरे नीन सो रही थी और मैं क्या कर रही हूँ ओह कितना घंदा ऐसा लग रहा है जिसे मुझे समुद्र तल से बाहर निकाला गया है अब मैं क्या करूँ हाँ लेकिन कोई बात नहीं अब मैं अच्छ अपने आपको ठीक कर लोगी अब मैं सुन्दर दिख रही हूँ आ इस मचली की पूच पर खड़ी भी कैसे होते है उफ मैंने अपने बालों को बिना मतलब के लिए सुखाये थे अब मुझे फिर से ठीक करना होगा उफ एक मर्मेट होना मुश्किल है तुम सही काम कर रहे हो हमें तभी शूट करो जब हम अनुमती देते हैं लड़कियों तुम कमाल की दिख रही हो हाँ इसमें कोई शक नहीं है और मुझे मत बताओ दोस्त हम सच्ची में सुन्दरिया है घंटी यह मर्मेट के क्लास का समय है चलो चलते है मुझे इस पूट से नफरत है तुम बहुत सुन्दर और बहुत फ़नी हो अब खुल भी चाओ चलो बेकार लोकर मेरे पास इसे खोलने की ताकत नहीं है ठेक है मुझे पता है कि मुझे क्या मदद करेगी कभी-कभी मेरी नईक शमता एक काम आती है हाँ, ये हुई ना बात हाला कि मैंने इसे थोड़ा ज़ाधा कर दिया है मुझे किवाद अपने लोकर की जर्वत थी बाकी सभी की नहीं मैं सिर्फ अपनी डायरी लेना चाहती थी आप मुझे यहां से जाना चाहिए हाँ, हाई कुईंटिर मुझे आशा है कि अगर मैं तुम्हारे बगल में बैठू तो तुम्हें कोई आपत्ती नहीं होगी आप, मुझे अपरवा नहीं है मेरा पसंदीदा खूल मर रहा है देखो, लगबग कोई पत्ते नहीं बचे है ओ, बेचारा यह अच्छा नहीं है, लेकिन मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ देखो, आप तुम्हारा फूल अपनी पूर्व सुन्दर्ता को फिर से हासिल कर लीगा अरे वाँ लेली, तुम एक असली जादूगर हो और यह सब नहीं है मैं और भी कुछ करने में सक्षम हूँ अरे वाँ लीली, मैंने कभी ऐसी सुन्दर्ता का सपना देखने के भी हिम्मत नहीं की थी तुम इसके साथ और क्या कर सकती हो? और मैं ऐसा भी कुछ कर सकती हूँ जिससे तुम्हारे पौधों से उगे हुए ब्रांचिस तुम्हे लपेट ले यह मुझे डराता है यह अच्छा लग रहा है ओ नहीं, यह बिलकुल भी आराम दायक नहीं है अच्छे कुइंटिन, कोई बात नहीं मुझे मेरी पढ़ाई से डिस्ट्रेक्ट मत करो हाई सोफी आँ, पानी कहां से आया ओ, ओ, नमस्ते ओ, ओ, यह पानी कहां से आया लड़को, तुम सबको इतनी चोट कैसे लगी? अपस यह सब फर्श पर पानी की वज़े से है हम सब इसकी वज़े से गिर गए पानी? मैंने इसे जान बुझ करने ही किया अरे, इसकी वज़े से मुझे बंद करने की क्या जरूवत है? ठीक है, मैं सहमत हूँ यह टेप कई लोगों की जान बचाने में मदद करीगी माल्टी डू को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही ओरिजिनल और मज़िदार चुनोतियों को मिस ना करें कमेंट्स में लिखें कि आपको कौन सी मर्मिट सबसे ज़्यादा पसंद है और जिनके शमताओं में आप महारत हासिल करना चाहते हैं कर दिनके शमताओं में जब महारत हैं